हेलो एवरीवन, सभी का स्वागत है, सभी को जोहार। जितने भी झारखंड में jssc की तैयारी करने वाले छात्र हैं उन सबों सबों के लिए एक अपडेट आया था ग्यारह महीने पहले। उसमें जो है हाईकोर्ट ने साफ तौर पर कहा था कि जितने भी वन विभाग से रिलेटेड वैकेंसियाँ हैं, एग्जाम्पल के लिए वनरक्षी हो गया, वनपाल हो गया, रेंजर हो गया, एसीएफ हो गया, उन सभी पदों को जो है हाईकोर्ट भरने के लिए आदेश दिया था। और रीज़न एक ही था कि संख्या बल की कमी, उन सभी रिक्त पदों को भरने का आदेश हाईकोर्ट ने ग्यारह महीने में दिया था। ये आपको लगभग लगभग सभी छात्रों को पता ही होगा। लेकिन कल के डेट में एक यहाँ पे हाईकोर्ट की तरफ से फिर से फटकार लगाया गया है। और आप सबसे पहले यहाँ पे रिक्तियों की संख्या यहाँ पे देख लीजिएगा। मैं यहाँ पे आपको पूरा क्लियर करने का कोशिश यहाँ पे कर रहा हूँ कि वनरक्षी के लिए जो है स्वीकृत पद जो है तीन हज़ार आठ सौ तिरासी पद है, कार्यरत बल जो है एक हज़ार छः सौ इक्यासी मात्र है और रिक्त जो है दो हज़ार दो सौ दो, इसमें रिक्त पदों की संख्या है। और इसी पद पर जो है वो वैकेंसी जो है वो निकलनी है आपका। लेकिन सरकार की उदासीनता मैं बोलूँ या jssc की उदासीनता बोलूँ, कोई भी वैकेंसी इस पर अभी तक नहीं आ पाया है। वनपाल के लिए मैं बात करूँ तो वनपाल का एक हज़ार बासठ सीट है और इस पे जो है कार्यरत बहुत ही कम, मतलब नेग्लिजिबल है और एक हज़ार से अधिक पद यहाँ पे रिक्त है। रेंजर के लिए मैं बात करूँ तो रेंजर तीन सौ तिरासी स्वीकृत पद है, इसमें जो है कार्यरत बल सिक्सटी थ्री है और रिक्त पद जो है थ्री हंड्रेड ट्वेंटी यहाँ पे रिक्त पद है। एसीएफ जो है एक सौ छप्पन पोस्ट पर स्वीकृत पद होते हैं, इसमें जो है कार्यरत बल जो है चौबीस है, बारह डी एफ ओ है, इसमें से एक सौ बत्तीस पद जो है वो खाली है। तो सीटों की संख्या यहाँ पे करीब करीब आप देख सकते हैं दो हज़ार, तीन हज़ार, करीब करीब साढ़े चार हज़ार के आसपास में मान लूँ यहाँ पे, तो सीटों की संख्या यहाँ पे खाली है वन विभाग में। जबकि यहाँ पे एक पुख्ता आदेश दिया गया था कि कम से कम वनरक्षी और वनपाल के सीटों को यहाँ पे भरना और रेंजर तीन जो है वो काफ़ी जरूरी सीटें हैं जिसको यहाँ पे तत्काल भरने की आवश्यकता है। लेकिन अभी तक आयोग की उदासीनता आप देख पा रहे हैं कि ग्यारह महीने बीत जाने के बाद भी और इसके आदेश का पालन नहीं किया गया। यहाँ पे सबसे पहले मैं यहाँ पढ़ के पर आपको बताना चाहूँगा कि झारखंड हाईकोर्ट के सख्त निर्देशों के बाद भी वन पर्यावरण एवं क्लाइमेट चेंज विभाग रिक्त पदों को भरने के प्रति उदासीन बना हुआ है। तो छह माह में सभी रिक्त पदों जैसे वनरक्षी, वनपाल, रेंजर, एसीएफ को भरने का निर्देश दिया गया था, लेकिन ग्यारह माह बीतने के बाद भी नियुक्ति के लिए अब तक प्रक्रियाएं नहीं हो पाई है। पदों के रिक्त रहने पर असर जंगलों व वन्य जीवों की सुरक्षा के साथ साथ विकास कार्यों पर भी पड़ रहा है। और ये ऐसे स्टेट का बात है जहां बेरोजगारी काफ़ी चरम पर है, ये आपको पता ही होगा अगर आप झारखंड से हैं तो। नियुक्ति की दिशा में कदम भी आगे नहीं बढ़ाया गया है, लेकिन सहायक वन संरक्षक एसीएफ तथा वन क्षेत्र पदाधिकारी रेंजर कैडर में बचे हुए कार्यरत अधिकारियों को तीन साल का सर्विस एक्सटेंशन जो है वो देने का प्रस्ताव विभाग द्वारा जोर शोर से बढ़ाया गया है। बताया जाता है कि यदि कार्यरत अधिकारियों को सर्विस एक्सटेंशन भी दिया जाता है तो भी समस्या का समाधान नहीं होगा। मतलब यहाँ पे साफ तौर पर यही कहा जा रहा है कि वैकेंसी निकालो, लेकिन आप समझ सकते हैं कि वैकेंसी क्यों नहीं निकल रहा है। यहाँ तो इतना तो समझदार आप हैं ही। हाईकोर्ट ने क्या कहा था, तो हाईकोर्ट ने स्वतः संज्ञान से दर्ज जनहित याचिका पर 9 दिसंबर 2022 को सुनवाई की थी। राज्य सरकार द्वारा दिए गए शपथ पत्र का हवाला देते हुए हाईकोर्ट ने कहा था कि शपथ पत्र में जो प्रतीत होता है वह चौंकाने वाला है, आश्चर्यजनक और खेदजनक स्थिति है। ऐसी प्रतीत होता है कि झारखंड राज्य के निर्माण के बाद वन विभाग की रिक्तियों को भरने की कोई कवायद नहीं की गई। जंगल और जानवर लुप्त हो रहे हैं और इसी कदम को मैं साफ तौर पर कहूँ, आपको संक्षेप में अगर बताने का प्रयास मैं करूँ तो साफ तौर पर यहाँ पे फटकार लगाते हुए कहा कि जितने भी नियुक्तियाँ आपके रिक्त पद वन विभाग में हैं उसको भरने की यहाँ पे जरूरत है। और एक अल्टीमेटम भी जारी कर दिया था कि छः महीना में आपको नियुक्ति प्रक्रिया जो है वो शुरू कर देनी है। लेकिन एक लंबा टाइम करीब करीब एक साल होने को है और अभी तक कोई भी कदम यहाँ पे सरकार और jssc की तरफ से नहीं उठाया गया। सर्विस एक्सटेंशन जो है एक बढ़िया कदम मैं नहीं कह सकता, क्योंकि रिटायरमेंट वाले अगर कोई काम करेंगे तो वो उतना सही नहीं हो पाएगा जितना कोई न्यू ज्वाइन करके अगर कर सकते हैं। मैं मानता हूं कि एक्सपीरियंस का यहाँ बात है, लेकिन उनका भी हक बनता है कि रिटायरमेंट के बाद वो अपना जीवन जी सके जो रिटायरमेंट के बाद होता है। और उन सभी छात्रों को मौका मिलना चाहिए जो ऑलरेडी झारखंड के इतने दिनों से तैयारी कर रहे हैं वन विभाग के लिए, वनरक्षी के लिए, रेंजर के लिए। तो सरकार और आयोग को उदासीन ना होते हुए उन सभी छात्रों के बारे में सोचते हुए इस वैकेंसी को निकालना चाहिए। अब आप लोग यही सोच रहे होंगे कि ये वैकेंसी कब आ रहा है, आपका क्वेश्चन मन में जरूर उठ रहा होगा, क्योंकि आप लोग अगर इतना देर तक तो वीडियो देखें तो ये भी आशा रखते होंगे कि मैं आपको ये बता पाऊँ। तो देखिए, सबसे पहले यही है कि कैबिनेट से जो है वो वन विभाग का जो है कुछ रूल्स जो है वो अभी क्लियर होना बाकी है। जब तक वहाँ से क्लियर नहीं हो जाता है तब तक कार्मिक कुछ नहीं करेगी, और कार्मिक कुछ नहीं करेगा तो jssc भी इस वैकेंसी को नहीं निकाल सकता। तो इसमें संभावना यही है कि कुछ टाइम लगेंगे, लेकिन आशा यही रख सकते हैं कि इस सरकार के कार्यकाल में वनरक्षी की जो है वो 2000 प्लस सीटों को यहाँ पे देखने का मौका आप सभी को और जितने भी छात्र तैयारी कर रहे हैं उनको भरने का मौका अवश्य मिलेगा, ऐसे ही लगाया जा सकता है। बाकी सरकार और jssc क्या कर रही है ये कोई भी नहीं बता सकता हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ कि इस डेट को वैकेंसी आ रहा है, इतना सीट पे वैकेंसी आ रहा है, क्योंकि काफ़ी उदासीन रवैया है। आप देख पा रहे होंगे कि jssc करीब करीब चार से पांच बार कैलेंडर जारी कर चुका, लेकिन एक बार भी एक भी वैकेंसी को, सिंगल वैकेंसी को फॉलो तक नहीं किया कि इस डेट को वैकेंसी मैं रिलीज कर दूं क्योंकि मैं कैलेंडर में दिया हूं, कभी नहीं हुआ। तो आप इससे अनुमान लगा सकते हैं, इतिहास जान के आप भविष्य का अनुमान लगाएं कि क्या हो सकता है jssc के माध्यम से। हाँ, लेकिन मैं यही कहूँगा कि इलेक्शन है और इलेक्शन जो है वो कहीं ना कहीं ये प्रमाण है कि इस वैकेंसी को jssc निकाल सकती है, सरकार निकाल सकती है, आयोग निकाल सकती है। तो इस हिसाब से अगर कोई भी अपडेट अगर आपके सामने आता है तो मैं आपको देने का प्रयास करता रहता हूं और इस चैनल के माध्यम से पहले ही बताया जाता है। तो आप इस, इस चैनल पर बने रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को दबा लीजिएगा। कोई भी अपडेट अगर आएगा तो सबसे पहले इस चैनल के माध्यम से मैं आपको देने का प्रयास करूँगा। आप सभी का शुक्रिया, धन्यवाद।